अब लिखिए relation between small G and capital G, relation between small G and capital G. Small G बोले तो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी और कैपिटल जी बोले तो यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। खैर, अब जरा इसको बताने के पहले थोड़ा बैक हिस्ट्री में जाएंगे। आपने गैलीलियो साहब का नाम सुना होगा। गैलीलियो साहब ने न्यूटन के पहले बता दिया था कि मास ऑफ द बॉडी चाहे जो भी हो, अगर दो बॉडी को हम सेम हाइट से फेंकेंगे तो सेम डिस्टेंस पे आके गिरेंगे, सेम टाइम पे नीचे गिरेंगे। ठीक है, ये बात वो कहते थे। लेकिन जिस दौरान गैलीलियो साहब साइंटिस्ट, साइंटिस्ट कहिए या फिलासफर कहिए, जो भी आप कह दीजिए, जिस दौरान उनकी साइंटिस्ट सोच जो आती थी, उस समय जो आधिपत्य था समाज में, जो जिनका बोलबाला था वो थे उस समय के क्रिश्चियन लोग, यानी जो पादरी लोग होते थे ना चर्च में, वो समाज को बताते थे कि भाई ऐसा होता है, देखो सन इधर निकला, इधर आया, इधर आया, इधर आया, अब बताओ कौन चल रहा है, बोले सन चल रहा है। तो वही लोग बताते थे। तो गैलीलियो साहब बीच बीच में जाके टोक देते थे, बोले नहीं सन नहीं चलता, अर्थ चलती है। तो आपको मालूम होगा कि इस इतना कहने पे कि अर्थ चलती है, ब्रूनो और कोपरनिकस को तो जला दिया गया था, फूंक दिया गया था उनको। ब्रूनो और कोपरनिकस शुरुआत के दौर में ये साइंटिस्ट ही कह सकते हैं, साइंटिस्ट सोच के थे। उन्होंने कहा नहीं भाई अर्थ चलती है, सन स्थिर है। तो इतना कहने पे उनको फूंक दिया गया था, क्योंकि वो अपोज कर रहे थे ना बात को। भाई हम, हमारी एक रेपुटेशन है, हम जो कहेंगे वही माना जाएगा ना। मतलब मम्मी किसी को बता रही हूँ कि हम साड़ी देखो ये लेके आए हैं पैंतीस हज़ार रुपये की, और आप जाके बता दो कि मौसी ये गलत बता रही है तो पैंतीस सौ रुपये की लेके आई है, वो साड़ी से लगी हुई थी, तो अभी उसमें तुम्हारी तो वही हालत होगी कि <laughs> हालत ख़राब हो जाएगी। तो वही हालत थी उसमें जो पादरी लोग कहते थे वो अपोज करते थे। तो गैलीलियो साहब ने कहा भी अर्थ घूमती है और सन इज स्टेशनरी और sun is the universal that centre of the universe. तो इतना कहने पे उनको माफ़ी मांगनी पड़ी थी जाकर के कोर्ट में। और जब माफ़ी मांगा था तो बताते हैं कि उसमें बड़ी तेज़ से उन्होंने पहले तो लिख के दे दिया कि मैं गैलीलियो गैलीलाई अपनी बात से इनकार करता हूँ कि अर्थ घूमती है, और बड़ी तेज़ पैर पटका अर्थ पे, बोले मैं क्या करूँ जब अर्थ घूमती है। तो उन्होंने कहा कि दो पार्टिकल अगर सेम मास, अलग-अलग मासेस के हैं, उनको सेम हाइट से फेंका जाए तो they will come on earth the same time. तो लोगों का मतलब था अरे ये कैसे हो सकता भाई। तो पीसा की मीनार का नाम सुना होगा, मिनरेट ऑफ पीसा। वो पीसा चूंकि वहीं के रहने वाले थे ये इटली के, तो वो पीसा की मीनार पे चढ़ गए, पादरी लोगों को बुला ले गए, दो मास पार्टिकल एक साथ फेंके और दोनों एक साथ आए।
तो उन्होंने कहा कि भाई देखो दोनों एक साथ आ रहे हैं। पादरियों ने कहा ठीक आ रहे हैं बेटा, नीचे उतारा, ठीक है, हैवी पार्टिकल पहले आएगा। क्या बोला? आएगा तो आएगा, ऐसा नहीं चलेगा, हैवी ही आएगा, चुपचाप घर में बैठो, अगर ज़्यादा बात करोगे तो फिर दोबारा <laughs> माफ़ी मांगनी पड़ेगी। तो बेचारे चुप हो गए। फिर उन्होंने कहा कि जैसे हमारे अर्थ का प्लेनेट है मून, उसी प्रकार से हर प्लेनेट सॉरी सैटेलाइट है, तो हर प्लेनेट के अपने सैटेलाइट होते हैं। फिर गड़बड़, पादरियों ने फिर उनको बुलाया, अजीब आदमी यार, बार बार तुमको पनिशमेंट देते हैं, कोई इनको चुपचाप घर में कैद कर दिया इनको, चलो हटो, घर में कैद हो गई। अच्छा, उन्होंने जो भी कांच के बर्तन घर में थे उसको छील छाल करके रगड़ वगड़ करके लेंस बनाया बड़ा सा, और एक टेलीस्कोप बनाया। आप जानते हैं टेलीस्कोप सबसे पहला किसने बनाया था? ये वो तभी बनाया था, वो घर में नज़र बंद थे उसमें। और टेलीस्कोप से बुलाया पादरियों को, बोले देखो तुम्हें दिखाई पड़ रहे हैं सैटेलाइट। उन्होंने देखा, बोले हाँ दिख रहे हैं, ऐसा करो बेटा इसको पैक कर दो, और पैक करके किसी को मत बोलना, नहीं तो फिर समझ गए क्या होने वाला है। बेचारे पैक कर दिए। अभी दो चार साल पहले एक न्यूज़ आई थी कि वो टेलीस्कोप के 400 वर्ष पूरे हो गए हैं बनने के। तो अभी जो वेटिकन सिटी है, जब आप जानते हैं पादरियों का जो हेड होता है जहाँ ईसा, ईसा का, उन्होंने एक अवार्ड दिया है इनको गैलीलियो साहब को, मैन ऑफ फेथ, विश्वसनीय आदमी। अविश्वसनीय बता रहे हैं कि विश्वास किया जा सकता है। हम कहना ये चाहते थे कि जो न्यूटन का रूल हम बताने जा रहे हैं, ये गैलीलियो साहब पहले ही बता चुके थे और डांट भी खा चुके थे। बेचारे बताए भी और डांट भी खाए। जब न्यूटन साहब आए तो समय बदल चुका था, इनकी बात को सुनने लगे थे लोग। अगर ये भी उसी दौर के होते तो इनके सर के बाल काट दिए गए होते, बड़े लंबे लंबे थे ना, तो इनको तो इनको तो ऐसे टांग देते पादरी लोग, बेटा तुम टंगे रहो, बहुत ज़्यादा बोलते हो, अब अगर बोले तो ऐसे ऐसे सिंपल पेंडुलम तरह हिला दूंगा। लेकिन ये जब आए तो समय बहुत बदल चुका था, इसलिए ये यूनिवर्सल साइंटिस्ट हो गए, जबकि इनके बहुत सारे रूल गैलीलियो साहब के ही नियम है। ठीक है, आइए हम बात करते हैं स्मॉल जी और कैपिटल जी में। देखिए, अगर मान लें कि suppose M E is the mass of earth, R E is the radius of earth and a body of mass M is on the surface of earth. एक बॉडी एम है जो अर्थ के सरफेस में है, तो it will experience a force and the force will be G M E M upon R E square. अब हमने पढ़ रखा है कि अगर एम मास की कोई बॉडी अर्थ सरफेस पे होती है तो उस पर जो फोर्स लगता है वो उसके वेट के बराबर होता है, as F is equal to M G होता है, हमने पढ़ रखा है। So M G is equal to क्या हो जाएगा, G M E M upon R E square. ये एम एम कट गया तो small G is equal to G M E upon R E square. It is the acceleration due to gravity.
यानी ये है जो अर्थ में किसी बॉडी का वेलोसिटी चेंज करता है, एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी। क्या यहाँ पर मास ऑफ द बॉडी है? इसका मतलब सिद्ध हो गया, सिद्ध हो गया, वो तो उन्होंने ऐसे बता दिया था गैलीलियो साहब ने, सिद्ध हो गया कि the acceleration due to gravity does not depend upon the mass of the body. अलग-अलग मास की बॉडी को सेम हाइट से अगर फेंका जाए तो वो सेम टाइम पे नीचे आएँगी। बड़ा हँसी लग रही होगी कि एक पत्थर को फेंके और एक, अ, पतंग को फेंके तो कौन पहले आएगा? पतंग क्यों नहीं आती भाई? न्यूटन के अपथ्रस्ट फोर्स लगता है भाई। भाई जब हम बात कर रहे हैं सेम टाइम आएगी तो कोई अदर फोर्स नहीं लगना चाहिए। अब एक दो बॉडी को फेंको, एक को पकड़ लो ऐसे, बोले देखो नहीं आ रही, कहाँ आ रही है एक साथ, तो ऐसे थोड़ी काम चलता है। तो जब हम पतंग फेंकेंगे तो पतंग पे एयर का अपथ्रस्ट फोर्स लगेगा, अदरवाइज एक साथ नीचे आएँगे, ठीक है। अच्छा, अब इसी को लेकर के इसको पहले तो मास, अ, मास ऑफ द अर्थ निकाला गया है, लिखे mass and density of earth, mass and density of earth, mass of earth and density of earth, mass and density of earth. हमको यहाँ पर मास दिख रहा है कि M E is equal to as small G का मेरा एक रिलेशन है G M E upon R E square, तो इसमें एम ई की वैल्यू क्या आएगी, G R E square upon capital G. G की वैल्यू 9.8 होती है, आर ई की वैल्यू 6.37 या 6.37 होती है शायद, हाँ लगभग लिखी गई है, कोई पक्का नहीं है, इंटू टेन पावर सिक्स, कहीं केवल 6 लिखा होता है का होल स्क्वायर, और अपान जी होती 6.67 इंटू टेन पावर माइनस इलेवन। जब इसको मैंने सॉल्व किया तो अप्रोक्सीमेट सिक्स इंटू टेन पावर ट्वेंटी फोर के जी आया। तो अप्रोक्सीमेट ये मास ऑफ अर्थ माना जाता है सिक्स इंटू टेन पावर ट्वेंटी फोर के जी। ये कैवेंडिश साहब ने अपना एक एक्सपेरिमेंट किया था, वो बहुत बहुत पहले सिलेबस से हटा दिया गया है। कैवेंडिश ने अपना एक्सपेरिमेंट करके इसकी वैल्यू निकाली। अब देखिए डेंसिटी की बात करते हैं तो डेंसिटी का फॉर्मूला क्या होता है, density is equal to mass upon volume. तो मास हो गया M E, volume four upon three pi R E cube. देखिए या तो मैं इस एम ई का इस्तेमाल कर लूँ जो मास ऑफ अर्थ निकाल चुके हैं, या हम एम ई की वैल्यू रख दें उठा करके G R E square upon four upon three pi R E cube into capital G.
तो ये एक आर ई से कट जाएगा तो आएगा three G upon four pi G R E. तो वैल्यू यहाँ रखी हमने, ये थ्री जी है, थर्टी नाइन नहीं है, तो इसकी वैल्यू तकरीबन five point five into ten to power three आ गई है लगभग लगभग। भाई थ्री जी की value nine point eight upon four pi है three point one four into six point six seven into ten power minus eleven into six point three seven into ten power six. तो अप्रॉक्सीमेट आई है five point five into ten to power three K G per metre cube. यानी अर्थ की जो अप्रॉक्सीमेट डेंसिटी होती होती है, अप्रॉक्सीमेट इसलिए हम कर रहे हैं कि आप जानते हैं कहीं कहीं पर जो ज़मीन होती है बहुत हार्ड होती है, बहुत डेंस होती है, तो अप्रॉक्सीमेट डेंसिटी ये है, तो ये डेंसिटी कहलाती है। नोट हो गया। अब बात कर रहे थे स्मॉल जी की, कि स्मॉल जी की वैल्यू 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होती है। क्या इसकी वैल्यू एक ही जैसी रहती है कि वेरिएट होती है? तो बोले वेरिएट होती है। तो लिखिए variation of variation in acceleration due to gravity, variation in small G लिखिए, वेरिएशन इन स्मॉल जी। देखिए तो हम कई तरीके से इसके वेरिएशन, वेरिएशन चेक करेंगे। एक तो हाइट पे जाएँगे, हाइट का मतलब छत पे नहीं, हिल पे, बड़ी बड़ी हाइट पे जाएँगे, और हाँ, और एक हम जाएँगे डेप्थ में, जैसे माइंस वगैरह हम जाते हैं, और एक हम अर्थ की शेप के बारे में बात करेंगे, इसकी मोट रेवोल्यूशन के बारे में बात करेंगे। तो पहला हम बात करते हैं, ये वेरिएशन इन जी के बारे में बात करने जा रहे हैं, variation in the value of G, small G. सबसे पहली हम बात कर, करने जा रहे हैं कि इफेक्ट ऑफ altitude, हाइट का क्या फर्क पड़ेगा, इफेक्ट ऑफ altitude. देखिए सपोज ये अर्थ है और ये अर्थ का सेंटर है और ये अर्थ का मास हमने माना है और ये अर्थ की रेडियस है, ये सेंटर है और अर्थ की रेडियस हमने आर ई मान ली, ठीक है। सबसे पहले क्या करेंगे, कोई एम मास की बॉडी हम अर्थ के सरफेस पे रखते हैं, यानी यहाँ पर एक बॉडी, बॉडी है जो एम मास की है। तो जब हम इसको कैलकुलेट कर रहे होंगे तो ये जो हमने डायग्राम बनाया इसको लिखना पड़ेगा कि let M E be the mass of earth, R E be the radius of earth and body of mass M is on the surface of earth. On the surface बोले तो ए पॉइंट पे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं on the surface of earth.
on the surface of earth. जब अर्थ के सरफेस पे जाएंगे तो फोर्स बॉडी पे क्या लगेगा, तो हम कहेंगे भाई G M E M upon R E square. अब अगर हम on the surface of earth acceleration due to gravity G मान लें तो ये एफ होता है M G is equal to G M E M upon R E square. ये हमारा पहला इक्वेशन है जब हम surf on the surface of earth यानी एट पॉइंट ए है, एट पॉइंट ए। अब मैं अर्थ के बिल्कुल अपवर्ड डायरेक्शन में जा रहा हूँ altitude एच पे, तो हम हाइट एच पे पहुंच गए और हम पहुंच गए बी पॉइंट पे एट हाइट एच, और हमने माना कि सपोज करिए यहाँ पर acceleration due to gravity G dash है, तो एट हाइट एच, एच यानी एट पॉइंट बी, अगर बी के बारे में बात करें एट पॉइंट बी, तो ये आपका एफ हो जाएगा M G dash is equal to G M E M upon R E plus H. अब हाइट हो जाएगी आर ई प्लस एच का होल स्क्वायर। जरा इसको रिफिल कर लेते हैं इसको। अब दोनों इक्वेशंस को चूंकि रिलेशन चाहिए तो दोनों को डिवाइड कर दो और डिवाइड करके कॉमन पोर्शन दोनों का कैंसिल कर दो। जी डैश को ऊपर लिखना क्योंकि हमको जी डैश की वैल्यू चाहिए। डिवाइड कर दिया, ठीक है, अब हम डिवाइड करने जा रहे हैं। इसमें रिफिल हमका सभी पेन कर लें, बार बार ना करें। इस डायग्राम को रब कर रहे हैं, मैं बना लिया ना। डिवाइडिंग इक्वेशन वन एंड टू, हमने वन बाई टू नहीं बोला है, वन एंड टू बोला है। तो ये हो गया एम जी डैश, नीचे हो गया M G is equal to M G dash बोला है तो ऊपर आएगा G M E M upon R E plus H का whole square into G M E M, और ये आर ई स्क्वायर ऊपर जाएगा, ये कट गया, तो G dash upon G is equal to, ये सब कट जाएगा पूरा, तो ऊपर आएगा आर ई स्क्वायर अपान, अब देखिए इस ब्रैकेट से हमने आर ई कॉमन ले लिया तो स्क्वायर के बाहर निकल के आएगा आर ई स्क्वायर, आएगा one plus H upon R E, ये का होल स्क्वायर, ये कट गया इससे, तो G dash is equal to G upon one plus H upon R E का होल स्क्वायर। तो this is the relation between G dash and G. हमने R, R E plus H जो था ना, उससे हमने आर ई कॉमन ले लिया, हमने कहा ऊपर आर ई बचे ही ना, जिससे कैलकुलेशन में हम गड़बड़ ना हो, तो आर ई स्क्वायर ऊपर नीचे हमने काट दिया, तो नीचे one plus H upon R E whole square आ गया। ठीक है, यहाँ तक बात समझ में आई नहीं आई है? नहीं, टू एच क्यों आएगा, तो हम वो नहीं खोल रहे हैं ना, अब यहाँ तक करो जितना बताया गया है, हम क्यों होल स्क्वायर खोलें भाई? हाँ, मैंने केवल आर कॉमन लिया, ब्रैकेट नहीं खोला है हमने, केवल हमने ब्रैकेट से कॉमन लिया है, हमने ऐसा कुछ नहीं किया है। हम समझ रहे हैं तुम किस स्टेप में पहुंच गए हो, हम समझ रहे हैं, वहां हम पहुंचेंगे लेकिन अभी नहीं पहुंचेंगे। नहीं नहीं, ब्रैकेट नहीं खोला हमने। अब देखिए, यानी कि आपने किया G dash is equal to G upon one plus H upon R E to the whole square. जरा समझिएगा, अगर डिनोमिनेटर में वन होता तो ये वैल्यू जी के इक्वल हो जाती, और डिनोमिनेटर में अगर वैल्यू वन से छोटी होती है तो ओवरऑल वैल्यू बढ़ जाती है, और वन से बड़ी होती तो घट जाती है। क्योंकि भाई एच की कुछ ना कुछ वैल्यू होगी ना, और वन में उसको आप प्लस कर रहे हो तो वन में प्लस करने का मतलब वैल्यू वन से बड़ी होनी है, तो इसका मतलब ये ओवरऑल वैल्यू घट जाएगी। ये घटेगी मतलब कौन घटेगा, जी डैश। तो यहाँ जी डैश की वैल्यू लेस देन जी होती है, यानी कि altitude में जाने पर जी की वैल्यू घट जाती है। अब देखिए एक और फॉर्मेट इसमें लिखा जा सकता है, और G dash is equal to G, ये जो डिनोमिनेटर में है इसको आप ऊपर शिफ्ट कर दो एच अपान आर ई का होल स्क्वायर। ये ध्यान रखिए R E is the radius of earth, too big value, बहुत बड़ी वैल्यू है, और एच का मतलब बहुत छोटी वैल्यू। मैं एच यहाँ पर हिमालय पर्वत भी ले सकता हूँ, बड़े जो हिमा जो पहाड़ जिनको आप कहते हैं मनाली वगैरह में रोहतांग वगैरह हैं, वहाँ के पहाड़, वहाँ ना नाम इसलिए मैं एक बार गया था वहाँ, इसलिए मैंने नाम ले लिया। इसको बाइनोमियल थ्योरम से खोल देते हैं। अब आपने पढ़ी नहीं बाइनोमियल, नहीं नहीं, वो आपने जो पढ़ी वो अधूरी पढ़ी है, आपने केवल पॉजिटिव टर्म के लिए पढ़ी है ना।
वो निगेटिव भी हो सकता है, वो वो निगेटिव भी हो सकता है, फ्रैक्शन भी हो सकता है। अगर one plus x to power n है तो वन प्लस एन एक्स, आपने n C zero x power n minus zero पढ़ा होगा ना, तो आपने केवल पढ़ा है कि एन सी जीरो तभी डिफाइंड है जब एन नेचुरल नंबर हो। अगर एन फ्रैक्शन हो जाएगा, निगेटिव हो जाएगा तो डिफाइंड नहीं होगा, क्योंकि फैक्टोरियल डिफाइंड पॉजिटिव टर्म के लिए होता है, निगेटिव के लिए नहीं होता है। लेकिन बाइनोमियल जो थ्योरम है वो किसी पावर के लिए होती है। बाइनोमियल थ्योरम दी किसने थी? Who was the founder of this binomial theorem? हैं कौन? नहीं भाई, किसने बता दिया? देखिए शुरुआत में जब मैथमेटिक्स की खोज हो रही थी, जिसने दो नंबर जोड़ दिए, two plus three is equal to five, चौड़ा हो गया, I have added two number. किसी ने A plus B whole square दे दिया तो वो, वो उसने बड़ा अरे वाह कमाल हो गया। A plus B whole cube दे दिया तो और कमाल हो गया। तो सर आइजैक न्यूटन का नाम सुना होगा, उन्होंने कहा ये क्या ए प्लस बी, अच्छा होल स्क्वायर तुमने दिया, अच्छा अच्छा तुमने A plus B whole cube, ये लो A plus B to power n. अब आगे, और एन मतलब natural number or fraction or anything, negative number, चलो चलेगा। अब बताओ क्या फार्मूला दोगे? बोले ठीक है प्रभु यही ठीक है। तो ये binomial theorem given by sir Isaac Newton. तो ये एक स्टेप हमने कुल खोला है, ठीक है, एक स्टेप। तो ये हो जाएगा, अच्छा माइनस टू पावर है ना ये, तो आएगा जी, ये आएगा one minus two h upon R, एक स्टेप। क्यों? इसके बाद एक्चुअली आएगा n n minus one upon factorial two into h x square आएगा। एक्चुअली में नीचे आर ई अर्थ का रेडियस है, ठीक है, ऑलरेडी बहुत लार्ज वैल्यू है। अगर मैं और एक्सपेंड करता हूं और आर ई स्क्वायर कर देता हूं तो डिनोमिनेटर में बहुत बड़ी वैल्यू हो जाएगी, तो ओवरऑल वैल्यू बहुत छोटी हो जाएगी, इसलिए वो नेग्लेक्ट कर दिया जाता है, ठीक है। अब देखिए अगर आप वन में से जीरो माइनस कर दें तो वैल्यू वन ही आ जाएगी। अब वन में कुछ माइनस कर रहे हो यानी कि आप वन से वैल्यू छोटी कर रहे हो ना, तो ओवरऑल वैल्यू ये घट जाएगी, तो g dash is less than g. तो इससे भी सिद्ध हो गया कि जी डैश की वैल्यू जी से कम होती है, यानी कि हाइट पे जाने पर, हाइट बोले तो काफी हाइट, ये नहीं है आप जो है एक दो मंजिल मकान के ऊपर रहते हो वहां से बात कर रहे हो, ठीक है। तो ये तो हो गया इफेक्ट ऑफ हाइट। कहां पे? एवरेस्ट पे। पहले तो वेट मशीन लेके एवरेस्ट पे चढ़ ही नहीं पाओगे, बहुत होता, हाँ हाँ वैसे कम आएगा वहां पर। हाँ कोई चीज़ तौलानी हो तो वहीं तौला के दो, वहाँ तौल के दो चल के, वहाँ तौला लिया, यहाँ पर आकर के अपना बढ़ गई वैल्यू। हाँ हाँ तो तो कम होगा ना वहाँ पर। नहीं नहीं, अब तो अब तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं, अब तो हमारा इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है, अब हम जी पे काम ही नहीं करते हैं। जिस समय हम जी पे काम करते थे, सिंपल पेंडुलम से नापते थे वैल्यू, तब होता था। अभी तो हमारा इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है, अब वो जी पे काम नहीं करता, अब वो तो स्प्रिंग बैलेंस पे काम करता है, इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम और सिस्टम दूसरे होते हैं। अब लिखिए इफेक्ट ऑफ डेप्थ, जरा इस वर्ड को ध्यान रखना, माइनस टू एच वन आ रही, ये ध्यान रखिएगा, इसका यूज हम करेंगे। इफेक्ट ऑफ डेप्थ, डेप्थ का मतलब ये नहीं होगा बेसमेंट का मकान हो उसमें चले जाओ। डेप्थ का मतलब होता है जो बड़ी बड़ी माइंस होती हैं उसके बारे में हम बात कर रहे हैं। देखिए अगर हम डेप्थ में जाते हैं तो क्या होता है, देखिए पहले तो अर्थ के ऊपर हम चलते हैं। ये अर्थ है और हम अर्थ के ऊपर जब होते हैं तो पूरी की पूरी अर्थ हम पे फोर्स लगाती है। हमने आर ई माना रेडियस, वो तो बात की बात हम करेंगे, हम अंदर चले गए। तो जैसे अंदर गए तो अंदर का जो पार्ट होगा ये वाला, यहां पर बॉडी पी पॉइंट पे है, एच डेप्थ अंदर है, ये आप पर फोर्स लगाएगी एम डैश, ठीक है। तो पहले इसका मास निकाल लिया जाए। अगर मैं मानूं कि ये जो डिस्टेंस है वो आर है, नॉट रेडियस ऑफ अर्थ, कम हो गई है ना, तो इसका मास क्या होगा, तो मास इज इक्वल टू होगा वॉल्यूम इंटू डेंसिटी। तो वॉल्यूम होगा four upon three pi r cube into density, हमने रो मान ली, ये इसका मास हो गया। तो force acting on the body due to this mass, वो हमने माना एम जी डैश। तो क्या आएगा, जी एम डैश, जो बॉडी पे मास ये एक्ट करा रही है, अर्थ का जो पार्ट है, into M upon R square. अब क्वेश्चन ये उठता है, हमने शायद एक दिन पहले बताया भी था कि हमने कहा कि अर्थ का ये वाला मास आप पे फोर्स लगाएगा, ये वाला मास आप पे फोर्स नहीं लगाएगा। कारण हमने बताया भी था कि होता क्या है कि हम यहां पर होते हैं तो अर्थ का ये ये जो पार्ट होता है ये ऊपर खींचता है और ये वाला पार्ट नीचे खींचता है, तो इसलिए इसकी वजह से जो नेट फोर्स होता है वो जीरो होता है। अच्छा क्वेश्चन ये है भाई, ये मास ज़्यादा है तो ये दूरी ज़्यादा है, तो मास ज़्यादा है और दूरी भी ज़्यादा है तो फोर्स कम हो जाता है। और ये हाँ ये भी हो सकता है, लेकिन चूंकि ये कंपोनेंट हम ले नहीं रहे ना, हम तो सेंटर की तरफ बात कर रहे हैं, हम सेंटर की तरफ बात कर रहे हैं, इसलिए वो कंपोनेंट लिया नहीं जाएगा यहाँ पर, ठीक है। अच्छा, ऊपर का पार्ट ऊपर घसीट रहा है तो आप कहेंगे ये पार्ट तो कम मास का है, तो हम कहेंगे कम मास का है तो नज़दीक है, ये आर कम हो गया इसलिए फोर्स को बैलेंस कर लेता है। तो ये फोर्स हमारे ऊपर अर्थ में लगा, <coughs> यानी ये वैल्यू आ गई। एक मिनट, एक मिनट, ऐसा करते हैं, आर मत मानो, कंफ्यूजन हो जाएगा, आप इसको आर ई माइनस एच मानो, ये आर ई रेडियस थी ना, वरना आर कंफ्यूज करेगा आपको, तो ये हो जाएगा आर ई माइनस एच का होल क्यूब इंटू रो, क्योंकि आपको एच इंक्लूड करना है ना, तो हो जाएगा आर ई माइनस एच का होल स्क्वायर। जब एम, हाँ हर जगह करिए, आर नहीं मानेंगे हम, एक्चुअली में एच इंक्लूड नहीं हो पा रहा है ना, आप एच हाइट पे हो तो उसको रेडियस ऑफ अर्थ से कंपेयर करोगे ना, तो ये जब वैल्यू रखोगे तो आएगा जी एम डैश की वैल्यू रख देते हैं इंटू एम, एम डैश की वैल्यू क्या आएगी, four pi into R E minus H का whole cube into rho whole upon three into R E minus H का होल स्क्वायर। ये पूरी की पूरी पावर एक पावर कम कर देगी तो आएगा four upon three pi G M rho into R E minus H. तो ये हो गया in the depth of H, H depth पे हम ये वैल्यू की बात कर रहे हैं। अब जब अर्थ के ऊपर आओगे तो क्या होगा, अर्थ के ऊपर आओगे तो अर्थ का पूरा का पूरा मास आप पर फोर्स लगाएगा, लेकिन अब हम चूंकि यहाँ डेंसिटी के टर्म में बात कर रहे हैं तो हम वहां भी डेंसिटी के टर्म में बात करेंगे। तो जब हम बात करेंगे on the surface of earth, on the surface of earth, तो एक्चुअली आपका ये जो स्टेप है इसमें क्या चीज चेंज हो जाएगी, R E minus H change हो जाएगा, ये हो जाएगा आर ई और यहाँ हो जाएगा एम जी। तो M G is equal to four upon three pi G M rho into R E. Question number two, question ये उठता है कि आपने जी एम ई एम क्यों नहीं लिखा? कोई दिक्कत नहीं, मैं लिख सकता हूँ, एम ई एम मैं लिख सकता हूँ, लेकिन मैं लिख इसलिए नहीं रहा हूँ कि हमको अल्टीमेटली डेंसिटी के टर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा, क्योंकि हमारा ये स्टेप डेंसिटी के टर्म में है, ठीक है, इसलिए हमने उसको नहीं लिखा है। इसे नोट करिए, फिर आगे कैलकुलेट करते हैं। अब दोनों में रिलेशन निकालने के लिए क्या करेंगे, दोनों को डिवाइड कर देते हैं। Dividing equation 1 and 2, तो ये आएगा एम जी डैश ऊपर, नीचे एम जी, और दोनों को दिख रहा है डिवाइड करने से केवल आर ई माइनस एच बचेगा, यहाँ आर ई बचेगा। तो ये हो जाएगा आर ई माइनस एच, ये हो जाएगा आर ई। तो G dash upon G is equal to one minus H upon R E, तो G dash is equal to G one minus H upon R E. अब यहाँ साफ साफ दिख रहा है कि वन में कुछ माइनस कर रहे हो तब जी की वैल्यू घट मिल रही है, इसका मतलब जी घट गया है। G dash is less than G, यानी कि नीचे जाने पर जी की वैल्यू घट जाती है। ये, यानी अगर कोई पेंडुलम से बैलेंस्ड वॉच है, जो पेंडुलम से बैलेंस होती है, अगर उसको आप हिल एरिया में लेके जाओगे या नीचे लेके जाओगे तो दोनों ही केसेस में जी की वैल्यू घट जाएगी, तो उसमें एक्स, जो टाइम पीरियड होगा वो घटेगा बढ़ेगा, बढ़ जाएगा। टाइम पीरियड बढ़ जाएगा मतलब वो सुस्त पड़ जाएगी, धीमे धीमे चलेगी, धीरे धीरे चलेगी, ठीक है। तो टीचर चाहेगा कि जी बढ़ जाए, घट जाए, बढ़ जाए, जल्दी जल्दी घड़ी चलने लगे। गार्जियन चाहेगा कि जी की वैल्यू घट जाए, धीरे धीरे घड़ी चले। नहीं, वो तो मैं ऐसे ही बोल रहा हूँ। अब जरा समझिएगा, मैं इस घड़ी को लेकर के जा रहा हूँ दो, मतलब दो किलोमीटर ऊपर, और आप जा रहे हो दो किलोमीटर नीचे। दोनों केस में दोनों में सुई किसमें ज़्यादा सुस्त हो जाएगी? क्यों? ऊपर। हाँ जी, हम जानते हैं कि अर्थ के ऊपर जाने पर जो जी डैश की वैल्यू थी वो G one minus two H upon R E थी, और नीचे आने पर माइनस एच अपान आर ई थी। यानी कि सेम हाइट पे एक आदमी ऊपर जा रहा है, एक नीचे जा रहा है, तो ऊपर जी की वैल्यू ज़्यादा स्पीड से घटती है, नीचे कम होती है। लेकिन ये जो फार्मूला बताया गया है ना, इसको न्यूमेरिकल में आप इस्तेमाल नहीं करेंगे, क्योंकि एग्जैक्ट आंसर नहीं देगा ये। क्यों नहीं देगा भाई? ये मैंने अप्रॉक्सीमेट वैल्यू लिखी है, आपने देखा होगा, पहले इसे नोट करिए फिर हम बात करें। हाँ, आपने देखा होगा जब हम इसको ऊपर ले गए थे तो वहां पर मैंने बाइनोमियल थ्योरम खोली थी। देखिए मैंने यहां लिखा, हाँ तो अलग की बात है। अब इसको हमने एक स्टेप खोला था ना, टू एच वन आर ई, तो ऐसा नहीं है, जब माइनस पावर होती है तो इनफाइनाइट स्टेप होते हैं। मतलब अगर पावर आपने बाइनोमियल थ्योरम पढ़ी होगी, अगर पावर फाइव होती है तो कितने टर्म्स मिलते हैं आपको? छः। जितनी पावर होती है उससे एक ज़्यादा टर्म मिलते हैं। लेकिन अगर पावर नेगेटिव है तो इनफाइनाइट टर्म्स मिलेंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप नहीं खोल सकते ना, यहाँ तो हमने अप्रॉक्सीमेट लिखा है। तो अगर इस वैल्यू को लेकर के न्यूमेरिकल लगाते हैं तो आंसर कोई कट, कट नहीं करेगा, आंसर इज करेक्ट, लेकिन उसको फिलहाल आप लिखेंगे नहीं, ठीक है।